और आइए शुरुआत कर लेते हैं चुनाव की खबर से। हरियाणा में सियासी हलचल तेज हो रही है। आज रविवार को जहाँ भाजपा की जन आशीर्वाद रैली हुई तो वहीं आम आदमी पार्टी इनेलो की भी रैलियाँ हुई। कांग्रेस मतदान की तारीख में बदलाव को लेकर लगातार भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर है। हालाँकि चुनाव आयोग इस बदलाव का कारण स्पष्ट कर चुका है।
हरियाणा में चुनावी सरगर्मियों को रफ्तार देते हुए भाजपा ने रविवार को जींद में जन आशीर्वाद रैली आयोजित की। इस रैली में कई दिग्गज नेताओं के भाजपा में शामिल होने की खबर ने सियासी हलचल को बढ़ा दिया है। इस रैली में जजपा विधायक रामकुमार गौतम, जोगीराम सिहाग तथा पूर्व मंत्री अनूप धानक भाजपा में शामिल हो गए। वहीं अंबाला की पूर्व मेयर शक्ति रानी शर्मा ने भी बीजेपी का दामन थाम लिया। शक्ति रानी हरियाणा जनचेतना पार्टी के प्रमुख विनोद शर्मा की पत्नी हैं, जिनके बेटे कार्तिकेय शर्मा भाजपा के सहयोग से निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में राज्यसभा में पहुँचे हैं। इस रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कांग्रेस पर आरोप लगाया कि वे लोगों को झूठ बोलकर गुमराह कर रही है।
हमें छप्पन दिन का समय मिला है। छप्पन दिन के समय के अंदर हमारी सरकार ने 128 निर्णय हरियाणा प्रदेश के विकास को आगे बढ़ाने के लिए ये हमारी सरकार ने किए हैं। भाइयों, ये लोग ये लोग हिसाब मांग रहे हैं। मैंने तो इनको कहा, मैंने कोई ज्यादा बात नहीं इनसे पूछी थी। मैंने कांग्रेस के लोगों से ये बात पूछी थी कि आप 10 वर्ष तक इस प्रदेश के मुखिया रहे हैं, आप मुझे ये बताने का काम करें। मैंने उनको एक क्वेश्चन पूछा था, आपकी सरकार में पर्ची और खर्ची से नौकरी लगती थी, गरीब के बच्चे को नहीं लगती थी, कुछ ही सिलेक्टेड लोगों को लग जाती थी। उसके बारे में हरियाणा प्रदेश के लोगों को बताने का काम करें।
जहाँ एक ओर भाजपा अपने चुनावी अभियान को आगे बढ़ा रही है, वहीं आम आदमी पार्टी की ओर से दिल्ली के मुख्यमंत्री और आपके राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने रविवार को चरखी दादरी में एक जनसभा को संबोधित किया। बसपा के साथ गठबंधन में उतरी इनेलो के नेता अभय सिंह चौटाला ने बताया कि आने वाले वक्त में चार बड़ी रैलियाँ आयोजित की जाएँगी, जिसमें बसपा सुप्रीमो मायावती भी शामिल होंगी। वहीं दिल्ली में कांग्रेस की हरियाणा स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई, जिसमें हरियाणा कांग्रेस प्रमुख उदय भान तथा भूपिंदर हुड्डा भी शामिल हुए। इस बीच हरियाणा में चुनाव आयोग द्वारा विधानसभा चुनावों की तारीख में बदलाव किए जाने के बाद से ही कांग्रेस लगातार भाजपा को घेरने में लगी है। इस मसले पर जबरदस्त वार प्रतिवार देखने को मिल रहा है।
हम लोग तो तैयार हैं, पहले भी तैयार थे। हमारी तरफ से कल चुनाव हो जाए उसके लिए भी हम लोग तैयार हैं। और जहां पे घमासान हो रहा है, जहां पर जिस जगह पे तैयारी नहीं है, जहां पर एंटी इनकम्बेंसी है बीजेपी, वो किसी न किसी बहाने चुनाव आगे पोस्टपोन करना चाहती है।
ये दर्शाता है भाजपा की हिंदुस्तान के प्रजातंत्र में प्रतिबद्धता और लोगों को अधिक से अधिक मतदान वो कर सके, ऐसे अवसर प्रदान करना और कांग्रेस का ये दिखाता है कि ये भाग रहे हैं। अरे भाई भाग रहे हो तो अगर तुम्हें ये तरीके नहीं पसंद है तो ना जाना वोट डालने, घर बैठो।
हालाँकि चुनाव आयोग ने शनिवार को हरियाणा में विधानसभा के लिए मतदान 1 अक्टूबर की जगह 5 अक्टूबर कराने की घोषणा करते हुए ये स्पष्ट किया था कि बिश्नोई समुदाय की परंपराओं का सम्मान करते हुए ये किया गया, क्योंकि हरियाणा में गुरु जम्बेश्वर के सम्मान में आसोज अमावस्या उत्सव में भाग लेने के लिए राजस्थान जाने की सदियों पुरानी प्रथा है तथा अखिल भारतीय बिश्नोई महासभा बीकानेर राजस्थान के द्वारा मतदान की तिथि पुनर्निर्धारित करने का भी अनुरोध किया गया था। लेकिन चुनावी मौसम में इस मुद्दे को भुनाने के प्रयास में लगी है Congress. Bureau report, DD news.
तो चुनावी मौसम है तो जाहिर है कि मुद्दे भी आएँगे सामने और विपक्ष इन मुद्दों को भुनाने का प्रयास भी करेगा। लेकिन यहाँ जो मुद्दा विपक्ष बता रहा है वो मुद्दा वास्तव में मुद्दा है भी कि नहीं, कुछ तथ्य आपके सामने रखना चाहेंगे, क्योंकि यहाँ बात हो रही है कि चुनाव आयोग ने हरियाणा के चुनाव की तारीख बदल दी। तो ऐसे में आपके सामने रखना चाहेंगे वो भी बात कि कब कब चुनाव आयोग ने तारीख बदली। पहली बार ऐसा नहीं हुआ है। 2012 में ही उत्तर प्रदेश की खबर है ये कि बाराफात के कारण ही मतदान की तारीख को चुनाव आयोग के द्वारा बदल दिया गया। लेकिन मात्र 2012 नहीं, बहुत बार और भी ऐसा हुआ है, जैसे 2022 में ही पंजाब में ही एक हफ्ते के लिए चुनाव को स्थगित किया गया था। और कारण क्या था? गुरु रविदास जयंती, जिसके लिए भारी तादाद में पंजाब से लोग वाराणसी जाते हैं, तो इसी को ध्यान में रखते हुए चुनाव आयोग ने तारीख बदली, लेकिन तब शोर किसी ने नहीं किया। 2022 मणिपुर में भी तारीख में बदलाव किया गया, क्योंकि ईसाई समुदाय की रविवार की प्रार्थना के प्रति सम्मान जताते हुए ही चुनाव आयोग ने यह एडजस्टमेंट की और तारीख को बदला। 2023 में भी राजस्थान में भी मतदान के टाइम पे तारीख बदली गई थी, जब देव उठनी एकादशी पर मतदान को स्थगित किया गया था। और अब 2024 का उदाहरण हमारे सामने, जब हरियाणा में भी अब मतदान की तारीख में बदलाव हुआ है और अब मतदान की तारीख को बदलते हुए, जैसा कि हम जानते हैं कि यहाँ पर भी धार्मिक परंपराओं के सम्मान स्वरूप ही अब तारीख को बदला गया है। वहीं अगर हम आगे बढ़ें तो आपके सामने हम ये भी कुछ तथ्य रखना चाहेंगे कि किस तरीके से क्योंकि कारण जो बताया गया वो यही है कि जो बिश्नोई समुदाय है, जो बिश्नोई पंथ है, उन्हीं के जो फॉलोअर्स हैं वही उन्हीं लोगों की परंपराओं के सम्मान स्वरूप ये किया गया है। और अगर हम बिश्नोई समुदाय के आंकड़ों पर नजर डालें तो भारत में ही इनकी कुल आबादी तेरह लाख है, जिनमें से सबसे ज्यादा आबादी राजस्थान में ही है। अभी मतदान की तारीख में बदलाव इसीलिए किया गया कि एक अक्टूबर को वो सब बीकानेर जाते हैं, जहां पर वो अपने आ, उसमें उनका असोज अमावस्या का जो त्योहार होता है उसी के मद्देनजर उनकी यात्रा होती है जो सदियों से होती आ रही है। इसी के समान स्वरूप तारीख में बदलाव हुआ। लेकिन राजस्थान में नौ लाख बिश्नोई पंथ के लोग रहते हैं, वहीं हरियाणा में देखें आंकड़ा तो लगभग दो लाख का आंकड़ा पड़ता है।
यहां पर बात समझनी जरूरी है कि बिश्नोई समुदाय के सम्मान स्वरूप ही इस काम को किया गया है। आगे बढ़े तो आपके सामने ये भी तस्वीर रखना चाहेंगे कि बिश्नोई समुदाय, जिसका आंकड़ा हमने आपके सामने रखा दो लाख है हरियाणा राज्य में, तो 2019 के विधानसभा चुनाव के मद्देनजर आपके सामने तस्वीर रखेंगे कि बिश्नोई बाहुल्य जो जिले आते हैं हरियाणा में वो मात्र ये चार जिले ही आते हैं, भिवानी, हिसार, सिरसा, फतेहाबाद, और इनमें लगभग 11 विधानसभा क्षेत्र पड़ते हैं। और इन क्षेत्रों के 2019 के जो आंकड़े जीत के आए थे वो उनमें अगर आप देखें तो दो सीटें कांग्रेस के पास आई थी, तीन सीटें जजपा के पास, चार भाजपा के पास, एक भारतीय लोकहित पार्टी के पास और एक इनेलो के पास। इनेलो के पास एक ही सीट आई थी, वो भी यहीं पे इन्हीं क्षेत्रों से आई थी। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो हम पाते हैं कि सभी पार्टियों के बीच बटे हुए हैं ये विधानसभा की सीटें 2019 के आंकड़ों के लिहाज से। अब आपके सामने रखते हैं तस्वीर कि इस बार के हरियाणा विधानसभा चुनावों में चुनावी समीकरण कैसे हैं, क्योंकि 2019 के चुनावों के मद्देनजर इस बार अगर हम देखें तो उनकी तुलना में इस बार समीकरण बिल्कुल नए और बदले हुए हैं, क्योंकि इस बार नए गठबंधन बन गए हैं। इनेलो तीसरी बार बसपा के साथ गठबंधन कर रही है और तिरपन सीटों पर इनेलो, सैंतीस पे बसपा लड़ेगी। और गौर करिए कि इस गठबंधन के माध्यम से जाट और दलित वोटों को साधने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं अगर हम जजपा की बात करें तो जजपा इस बार 70 सीटों पर आजाद समाज पार्टी के साथ जो 20 सीटों पर लड़ेगी, तो ये भी गठबंधन बना है, ये नया गठबंधन, पहली बार इनका गठबंधन बना है। भाजपा की बात करें तो भाजपा अपने बलबूते लड़ रही है, लेकिन वहीं आरएलडी के साथ गठबंधन होगा कि नहीं ये देखने वाली बात होगी। लेकिन कांग्रेस भी अपने बूते खड़ी हो रही है, लेकिन सपा भी उनसे पांच सीटें मांग रही है। इसमें भी अभी पसोपेश की स्थिति है कि क्या ये गठबंधन होगा या नहीं होगा। तो वहीं पर अगर हम देखें तो यहाँ हम जाट दलित की बात कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर जजपा और आजाद समाज पार्टी के साथ जुड़ने के बाद इनका इनका प्रयास है कि जाट, युवा और दलित वोटों को साधा जाए। यहाँ ये भी ध्यान रखिए कि इन गठबंधनों की वजह से जाट वोट में ये भी बटेगा और दलित वोट भी बटेगा, जिससे सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को हो सकता है। तो इस बार के समीकरण बड़े रोचक है और जाहिर है कि सीटवार भी समीकरण कुछ अलग ही कहानियां प्रस्तुत करते इस बार नजर आएंगे। और फिलहाल कार्यक्रम में हम यहाँ पर चर्चा करना चाहेंगे इसी मुद्दे के ऊपर। और जाहिर है कि जब हम हरियाणा की बात करते हैं तो हरियाणा की बात करते हुए ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि हरियाणा में जो नए गठबंधन बन रहे हैं उन गठबंधनों को देखते हुए ही इस बार के चुनावी समीकरण सामने आ रहे हैं। तो करेंगे।